Friends welcome to creative life इस समय हम लोग जो है क्लास एट के चैप्टर्स को सॉल्व कर रहे हैं, जो कि मैथमेटिक्स के चैप्टर हैं। इसमें हम लोग जो है परिमेय संख्याओं पर जो है, जो संक्रियाएँ हैं, उसके बारे में पढ़ रहे हैं। पिछले चैप्टर्स के दौरान हम लोगों ने जो है घटाना जोड़ की प्रक्रिया को अच्छे से समझा और इसमें जो क्वेश्चंस थे, इनको हम लोगों ने सॉल्व किया। तो आज हम लोग जो है चर्चा करने वाले हैं 1.2.3 जो है परिमेय संख्याओं का गुणा। तो आइए इसको समझते हैं। तो गुणा भी इसका जो है बहुत ही सिंपल है, जैसे आप सामान्य तरीके से गुणा करते हैं ठीक उसी तरीके से करना है। इसमें बस अंश और हर होने के नाते आपको कुछ चीज़ें जो है ध्यान देनी है। आपको अंश का गुणा अंश में करना है, हर का गुणा हर में करना है और जो संख्या है उसको सरल करना है, जितना भी सरल आप कर सकते हैं, और उसके बाद आप इसका रिजल्ट पा सकते हैं। चलिए यहाँ पर उदाहरण से हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहला उदाहरण है माइनस थ्री बटा पाँच को चार बटा सात से गुणा करना। उसके बाद यहाँ पर किया गया है माइनस थ्री बटा पाँच गुणे चार बटा सात। अब इसमें अंश का अंश में आप गुणा कर देंगे, चार तिहाई बारह, माइनस का चिन्ह एक में है तो माइनस गुणे प्लस ये हो जाएगा माइनस, तो माइनस गुणे प्लस किया हमने तो ये हो गया माइनस, ये माइनस है और ये प्लस है, ठीक। उसी प्रकार से सात पच्चे पैंतीस आपने गुणा किया पैंतीस, इस प्रकार से आपका जो रिजल्ट आ जाएगा माइनस बारह बटा पैंतीस। अब इसके बाद जो है यहाँ पर उदाहरण नंबर दो दिया गया है, माइनस चौदह बटा नौ है, इसको गुणा किया गया है माइनस सत्ताईस से और इसको जो है आपको सरल करना है। तो चलिए इसको करके हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर जो है माइनस चौदह बटा नौ गुणे माइनस सत्ताईस, अब इसको जब आप करेंगे तो इसको आप यहाँ पर अंश है तो हर के रूप में आप एक लिख सकते हैं, किसी भी संख्या का हर आप एक लिख सकते हैं। अब इसके बाद इसको गुणा करेंगे, इसको आप चाहे ऊपर ऊपर गुणा कर लीजिए, चाहे इसको आप सरल कर लीजिए। सरल करने का मतलब ये है नौ को नौ अठारह, नौ त्रिक सत्ताईस, यहाँ पर जो है नौ को यहाँ पर आप तीन बार जाएगा तो माइनस तीन हो जाएगा, नौ त्रिक सत्ताईस, और उसके बाद चौदह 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 अट्ठाईस, चौदह त्रिक बयालीस, तो यहाँ पर माइनस गुणे माइनस हो जाएगा तो ये हो जाएगा आपका प्लस, तो यहाँ हो गया बयालीस। और उसी तरह यहाँ पर भी दिया गया है माइनस चौदह गुणे माइनस सत्ताईस, तो माइनस गुणे माइनस करके यहाँ पे दोनों को प्लस दिखा दिया गया है और इसको सरल कर दिया गया है, चौदह गुणे तीन गुणे नौ, तो नौ को नौ से काट दिया गया है, उसके बाद चौदह अट्ठाईस, चौदह त्रिक बयालीस, इस प्रकार से इसको जो है सॉल्व कर दिया गया है। ठीक उसी प्रकार से हमारे कुछ अभ्यास प्रश्न हैं, इसको आइए देख लेते हैं। इसको जो है प्रयास करना है, जैसे कि आपको चैप्टर के दौरान मिलते हैं अक्सर, उसी तरीके से इसको भी हमको सॉल्व करना। चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर ऊपर जो है प्लस है, यहाँ पर माइनस है। सबसे पहले आप इसको कर लीजिए, पाँच गुणे माइनस तेरह बटा सात माइनस सात है गुणे छः। अब इसको जब आप करेंगे तो आप तेरह का गुणा करेंगे किसमें, पाँच में, तेरह पचे आ जाएगा पैंसठ और यहाँ पर धन गुणे ऋण, ऋण हो जाएगा ऋण पैंसठ, ठीक। अब उसके बाद आप इसमें जो है नीचे हर का गुणा करेंगे तो सात में आप गुणा करेंगे छः का, सात छंग बयालीस, तो ये माइनस है तो इसलिए यहाँ पर माइनस बयालीस। अब अंश और हर दोनों में जो है माइनस है तो इसको माइनस से ऊपर नीचे गुणा कर दीजिए, इसके मान में कोई परिवर्तन नहीं आएगा और ये हो जाएगा आपका पैंसठ बटा बयालीस। इस प्रकार से आप इस तरह के क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए इसके बाद हम लोग दूसरा नंबर देख लेते हैं। यहाँ पर यहाँ पर है माइनस दो, तो इसको जो है माइनस दो गुणे करिए माइनस इक्यावन हो जाएगा और उसके बाद इसको तीन गुणे माइनस चार करिए। अब इसको जब आप करेंगे तो सबसे पहले अंश का अंश में हम यहाँ पर गुणा करेंगे। तो अंश का अंश में गुणा करते समय ध्यान देना है माइनस का निशान, माइनस गुणे माइनस ये आपका हो जाएगा प्लस। यहाँ पर आप देख रहे हैं माइनस इक्यावन है और इसमें हमने गुणा किए कितने का, दो का, तो माइनस गुणे माइनस प्लस हो जाएगा और इसको गुणा करेंगे दो एक कम दो और पाँच दूनी दस हो जाएगा, एक सौ दो। उसके बाद यहाँ पर चार तिहाई बारह, माइनस बारह, ठीक। इस प्रकार से आप इसको देख लेंगे। अब इसको जो है माइनस का ऊपर नीचे गुणा कर दीजिए तो अंश जो है ऋणात्मक हो जाएगा माइनस एक सौ दो बटा बारह। अभी जो है ये आप इसको सरल करेंगे तो ये कटेगा भी, दो छक बारह, दो पच्चे दस, दो एक कम दो, ये आ जाएगा आपका माइनस इक्यावन बटा छः, ठीक। इसी प्रकार से आप इसको सॉल्व कर लेंगे। अभी और कटेगा ये, ये जो है तीन से कटेगा, तीन दूनी छः, तीन एक कम तीन, तीन छः अठारह, तीन सत्ते इक्कीस, तीन आठ चौबीस, तीन नवा सत्ताईस, तो ये आपका आ जाएगा माइनस उन्नीस बटा दो, ठीक। तो जैसा कि आपने भाग दिया, इक्यावन में कितने का भाग दिया गया है यहाँ पर, तीन का, ठीक। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये हो जाएगा माइनस इक्यावन बटा छः। अब इसमें जो है अभी और सरल कर सकते हैं, तीन से भाग देंगे, तीन दूनी छः और ये हो जाएगा तीन एक कम तीन, तीन छः अठारह, तीन सते इक्कीस, और यहाँ पर माइनस का निशान लग जाएगा तो ये आ जाएगा माइनस सत्रह बटा दो, ठीक। इस प्रकार से ये इसका आंसर हो जाएगा। तो अंश में हमने जो है कितने का भाग दिया, वो हमने दिया भाग तीन का, ठीक। तो जब हमने इक्यावन में तीन का भाग दिया तो यहाँ पर आएगा रिजल्ट सत्रह और ऋण चिन्ह था इसलिए हमने इसको ऋण की तरह लगा दिया। चलिए इसके बाद हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर तीन। तो यहाँ पर हम सबसे पहले इसको लिख लेते हैं।
उनचास गुणे माइनस छब्बीस बटा और यहाँ पर उनतालीस गुणे चौदह। यहाँ पर जो है आप इसको करेंगे तो सात दूनी चौदह, इसको ऊपर नीचे आप भाग कर देंगे तो कट, जो भी कटे आप उसको काट दीजिए, सात दूनी चौदह हो जाएगा और ये सात सते उनचास हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पर दो से इसको काट दीजिए तो ये माइनस में है तो माइनस में हो जाएगा, दो एक कम दो, दो तिहाई छः, तेरह छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस। अगर तेरह से आप नीचे उनतालीस को काटेंगे तो यहाँ पर तेरह तिया ये हो जाएगा उनतालीस, तो ये तेरह यहाँ पर तीन बार चला जाएगा और यहाँ पर माइनस एक बच जाएगा। अब इसको जब आप गुणा करेंगे सात एक कम सात, ये हो जाएगा माइनस सात बटा तीन और ये आपका हो जाएगा यहाँ पर आंसर। इस तरीके से आप इसको सॉल्व करके लिख सकते हैं। तो जैसा भी क्वेश्चन रहे आप इस तरीके से जो मेथड है इसी तरीके से आप सॉल्व करेंगे तो आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। अब इस प्रकार से हम यहाँ पर देखते हैं, क्या देखते हैं, यदि p by Q मतलब p बटा q तथा r बटा s दो परिमेय संख्याएं हैं तो उसका जो गुणा होगा वो p by Q गुणे r by s ये बराबर हो जाएगा p गुणे r बटा q गुणे s। तो इसका मतलब यही है, अंश का अंश में गुणा हो गया, हर का हर में, और जो आपका बटा है उसी तरह से आपको लगा देना है, ठीक। इसके बाद जो है ये है हमारा अभ्यास प्रश्न। तो यहाँ पर हम लोग जो है प्रश्न नंबर एक देख लेते हैं, हल कीजिए। इसमें जो है जो प्रश्न दिया गया है क्वेश्चन नंबर वन है, ये गुणा करना है माइनस नौ बटा आठ गुणे माइनस बत्तीस बटा तीन। अब इसको जो है हमको नॉर्मली जैसे सिंपल करना है, तो जब आप इसको सिंपल करेंगे तो आप इसको करेंगे माइनस नौ गुणे माइनस बत्तीस, उसके बाद बटा हो जाएगा आठ गुणे माइनस तीन, ठीक। अब इसको सब जब आप सरल करेंगे तो आठ के आठ सोलह, आठ त्रिक चौबीस, आठ चौक बत्तीस हो जाएगा। ये हो जाएगा आपका माइनस चार, चार अट्ठे बत्तीस, तो आठ चौक बत्तीस, तो ये आपका कट जाएगा। और उसी तरीके से इसको भी आप काटेंगे, तीन एक कम तीन माइनस एक, और ये हो जाएगा तीन त्रिक का नौ माइनस तीन। अब इसको जब आप सरल करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस तीन गुणे चार, तो ये हो जाएगा बारह, चार तिहाई बारह, माइनस गुणे माइनस आप करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस, इसलिए जो इसका रिजल्ट आया है प्लस बारह, और यहाँ पर नीचे माइनस वन है। और जब आप इसको माइनस से ऊपर नीचे गुणा करेंगे जिससे कि हर जो है धनात्मक हो जाए, तो ये आपका आ जाएगा माइनस बारह बटा एक, तो ऋण का निशान है तो इसलिए ये माइनस बारह हो जाएगा। ये इसके बाद हम लोग जो है क्वेश्चन नंबर दो देख लेते हैं। तो यहाँ पर है माइनस बत्तीस गुणे माइनस सात बटा छत्तीस, तो यहाँ पर हर कुछ नहीं हो तो हर एक लिख सकते हैं, और ये हो जाएगा माइनस बत्तीस गुणे माइनस सात, और उसके बाद यहाँ पर बटा हो जाएगा छत्तीस कम छत्तीस। अब इसको जब आप कट करेंगे ये हो जाएगा दो से भाग जाएगा, दो एक कम दो, और छः दूनी बारह, तो माइनस सोलह आ जाएगा और ये हो जाएगा दो एक कम दो, दो अट्ठे सोलह, फिर अभी दो से कट जाएगा ये, तो ये हो जाएगा दो अट्ठे सोलह और ये हो जाएगा दो नवा अठारह। ठीक, अब जो है यहाँ पर हम इसको गुणा करके लिख देंगे तो माइनस गुणे माइनस प्लस हो जाएगा सात अट्ठे छप्पन बटा ये हो जाएगा आपका नौ। इस प्रकार से आप इसका क्वेश्चन जो है सॉल्व कर लेंगे। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर दो रहा। अब इसके बाद जो क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे वो तीन देख लेते हैं। इसमें माइनस छत्तीस बटा पाँच है गुणे बीस बटा माइनस तीन, तो इसको आप जैसे है उसी तरह के अंश का अंश में और हर का हर में गुणा करके लिख दीजिए। अब जो है अब इसको आप सरल करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच एक कम पाँच, पाँच चौके बीस, और ये हो गया आपका तीन है तो तीन एक कम तीन माइनस एक है, और ये हो जाएगा तीन एक कम तीन दूनी छः माइनस बारह। और इस प्रकार से जब आप इसको गुणा करेंगे प्लस गुणे गुणे माइनस तो चार दूनी आठ और चार एक कम चार, और ये आपका माइनस हो जाएगा, और यहाँ पर नीचे माइनस एक गुणे माइनस एक ये माइनस वन हो जाएगा। माइनस में ऊपर नीचे का आप गुणा करेंगे या ऊपर नीचे माइनस माइनस कट जाएगा, तो यहाँ पर जो आपका आंसर आएगा वो आपका आंसर होगा अड़तालीस। ठीक, उसी तरीके से आप इसको भी सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले तेरह गुणे माइनस पच्चीस बटा पंद्रह गुणे छब्बीस, तो यहाँ पर तेरह एक कम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस हो जाएगा, और उसके बाद यहाँ पर पाँच तिहाई पंद्रह और ये हो जाएगा पाँच पचे पच्चीस, तो ये हो जाएगा माइनस पाँच। तो यहाँ पर जो आपका रिजल्ट आएगा माइनस पाँच गुणे एक तो माइनस पाँच और तीन दूनी छः, तो जो यहाँ पर आपका रिजल्ट आएगा वो आएगा माइनस पाँच बटा छः। इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर लेंगे। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं, और इस क्वेश्चन में भी आपको गुणा ही करना है। सबसे पहले यहाँ पर लिख दीजिए माइन सात बटा छः को गुणा करना है कितने, माइनस चौबीस, माइनस चौबीस है बटा एक हो जाएगा। और अब इसको जो है आप यहीं पे काटना चाहें काट दें, या फिर लिख के भी सामने काटना चाहें तो काट दें, तो जैसा आपको सही लगे। छः चौक चौबीस, तो यह हो गया माइनस चार, और ये हो जाएगा सात चौक अट्ठाईस, तो ये आपका हो जाएगा रिजल्ट माइनस अट्ठाईस बटा एक या फिर माइनस अट्ठाईस। ठीक, अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दो नंबर। यहाँ पर जो है माइनस नौ बटा आठ गुणे यहाँ पर माइनस सोलह बटा तीन है, तो यहाँ पर आप इसको जो है माइनस तीन है तो इसको आप यहीं पर कट कर दीजिए, आठ एक कम आठ, आठ दूनी सोलह, तो ये हो जाएगा माइनस दो, तो तीन एक कम तीन, और ये हो जाएगा तीन तिरिक का नौ, तो माइनस तीन और माइनस एक, यहाँ पर माइनस माइनस कट करना चाहें तो माइनस माइनस भी कट कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर पहले गुणा कर लेते हैं, तीन दूनी छः माइनस छः।
माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक। माइनस तीन गुणे माइनस दो है तो तीन दूनी छः बटा एक कम एक माइनस है तो यहाँ पर माइनस वन हो जाएगा। माइनस का ऊपर नीचे गुणा करेंगे जिससे कि हमारा हर जो है धनात्मक हो जाए, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस छः बटा एक और इसको आप कह सकते हैं माइनस छः, ठीक। अब इसके बाद जो है हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर तीन। तो क्वेश्चन नंबर तीन भी आप उसी तरीके से लिख देंगे सोलह, यहाँ पर जो है सोलह बटा माइनस इक्कीस, इसको जैसे है वैसे लिख देंगे, गुणा करना है तो गुणा का निशान माइनस पाँच। अब यहाँ पर जो है आप देखेंगे तो कटेगा सात चौदह सात तिरीक इक्कीस और ये हो जाएगा सात दूनी चौदह, ठीक। अब इसको जो है आप आ, सरल करना चाहें तो कर सकते हैं और ये छोटा नहीं होगा तो सोलह बत्तीस सोलह तिया सोलह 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 दूना बत्तीस, तो ये प्लस गुणे माइनस, तो ये माइनस बत्तीस बटा माइनस प्लस गुणे माइनस, ये भी माइनस होगा, पाँच तिहाई पंद्रह, तो माइनस पंद्रह। अब माइनस का ऊपर नीचे आप गुणा कर देंगे, ये आपका आ जाएगा बत्तीस बटा पंद्रह। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर लेंगे, बहुत ही आसान तरीके से इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। तो आप अगर इसको सरल नहीं करना चाहते हैं तो भी डायरेक्ट ऊपर का हर का हर में अंश का अंश में गुणा करके आप लिख दीजिए। तो ऊपर अंश होता है तो अंश का अंश में गुणा करके ऊपर हर होता है नीचे, तो हर का हर में गुणा करके नीचे आप लिख दीजिए। और उसके बाद अगर आप सरल करना चाहते हैं सरल करें, अदरवाइज़ वो आंसर भी आपका सही है। अब यहाँ पर जो है क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये है माइनस तेरह बटा पाँच, इसको भी गुणा करना है तो माइनस ग्यारह बटा उनतालीस, तो यहाँ पर ये कटेगा तेरह एक कम तेरह, तेरह तिया उनतालीस, यहाँ पर माइनस वन हो जाएगा और यहाँ पर तीन। अब इसको आप गुणा करेंगे, माइनस गुणे माइनस, ये हो जाएगा प्लस ग्यारह बटा पाँच तिहाई पंद्रह, तो जो आपका आंसर आएगा वो आएगा आपका ग्यारह बटा पंद्रह। इस तरीके से आप दिए गए प्रश्न को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। थोड़ा आपको चीज़ें देखनी है कि कौन कैसे कट रहा है, और गुणा में आपको हर बराबर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसा कि आप जोड़ घटाना में देखते आए हैं, आपको सबसे पहले हर बराबर करना होता है, फिर उसके बाद जोड़ना या घटाना होता है। तो ऐसा गुणा में बिल्कुल नहीं करना है और सिंपल वे में बस अंश का हर में आपको अगर कट रहा है कहीं से काट देना है और अंश का अंश में गुणा करके लिख देना है, हर का हर में गुणा करके भाग देना हमको अंश का हर में या हर का अंश में है, लेकिन जब हम गुणा करने की प्रक्रिया में आएंगे तो हमको अंश का अंश में गुणा करके लिख देना है, ठीक। जब हम आप सरल करते हैं क्वेश्चन को तो सरल करने में आपको अंश में जो दिया है उसको काटेंगे और हर में जो दिया है उससे काटेंगे, ठीक।
अब उसके बाद जो है आगे देख लेते हैं हम, तो परिमेय संख्याओं के जो गुणा होते हैं उनकी संक्रियाओं के जो प्रगुण होते हैं उसके बारे में हम यहाँ पर देखेंगे। कुछ प्रगुण यहाँ पर दिए गए हैं तो उसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करते हैं। सबसे नंबर वन है संवरक प्रगुण। ये चीज़ें आपको जो है बताई गई हैं जोड़ के टाइम में भी। अब उसकी प्रक्रिया को जो है यहाँ पर देखा जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर उदाहरण के तरीके से समझाया गया, परिमेय संख्याओं माइनस आठ बटा सात और माइनस चौदह बटा पंद्रह का गुणा कीजिए, क्या गुणनफल परिमेय संख्या है। तो जब आप गुणा करेंगे परिमेय संख्याओं का आपस में तो ये जो है आपको परिमेय संख्या मिल रही है कि नहीं। तो यहाँ पर आप जब इसको सरल करेंगे, देखिए, तो ये आप सरल करेंगे तो गुणा जैसे करना है वैसे करेंगे, चौदह गुणे आठ कर दीजिए, उसके बाद ये, तो ये जो आपका रिजल्ट आया माइनस सोलह बटा पंद्रह, ये क्या है, यह एक परिमेय संख्या है। तो प्राप्त गुणनफल जो है एक परिमेय संख्या मिलती है, ठीक। इस प्रकार से इसका संवरक प्रगुण जो है ये नियम को पालन करता है। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर जो है गुणा दिया है प्रयास करने के लिए। अब निम्नलिखित को हल कीजिए और सत्यापित कीजिए कि प्रत्येक गुणनफल एक परिमेय संख्या है। तो ये जो है एक अपने उदाहरण करके देखा कि ये संवरक प्रगुण का पालन करता है या नहीं करता है। तो आपने देखा कि दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल जो है परिमेय संख्या आपको मिला। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी हमको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है। जब आप इसको गुणा करेंगे पंद्रह तीस पंद्रह तीन पैंतालीस पंद्रह चौका साठ, तो माइनस साठ बटा ग्यारह दूना बाईस माइनस बाईस। इस प्रकार से ये भी एक परिमेय संख्या होगी। आप इसको सरल करना चाहें तो आप सरल कर लीजिएगा। उसी प्रकार से इसको भी करेंगे, तीन दूनी छः माइनस ये साठ हो जाएगा और यहाँ पर नौ आठ बहत्तर ये हो जाएगा धन, क्योंकि माइनस में, तो ये भी एक परिमेय संख्या आपको प्राप्त होगी। तो इस प्रकार से हमने देखा कि इस दशा में हमको परिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि परिमेय संख्याओं का गुणनफल भी परिमेय संख्या होती है। अर्थात यदि हम अंश और हर के रूप में दो भिन्न लें, एक पी बाई क्यू तथा आर बाई एस, तो कोई दो परिमेय संख्याएँ हों तो उनका गुणनफल जो होगा वह भी एक जो है परिमेय संख्या के रूप में होगा। अतः परिमेय संख्याओं में गुणा की जो संक्रिया है वो संवरक प्रगुण का जो है पालन करती है। तो यहाँ पर आपको रिजल्ट निकल कर आया, तो परिमेय संख्याओं का गुणनफल एक परिमेय संख्या होता है, तो ये जो है संवरक प्रगुण का पालन करता है। अब जो है हमारा दूसरा इसमें टॉपिक है क्रम विनिमेय प्रगुण का। मतलब क्रम को आगे पीछे करने पर क्या जो है इसके जो रिजल्ट हैं वो सेम आते हैं और एक परिमेय संख्या प्राप्त होती है। यहाँ पर उदाहरण के तौर पर समझाया गया है, माइनस तीन बटा चार गुणे सात बटा ग्यारह या फिर सात बटा माइनस ग्यारह गुणे माइनस तीन बटा चार। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर दोनों तरीके से सॉल्व करके दिखाया गया है। अंश का अंश में गुणा करेंगे तो माइनस इक्कीस बटा माइनस चौवालीस यहाँ भी आएगा, माइनस इक्कीस बटा माइनस चौवालीस यहाँ भी आएगा। अंश और हर में जब इसको सरल करेंगे, माइनस एक से ऊपर नीचे गुणा करेंगे तो इक्कीस बटा चौवालीस हो जाएगा, इक्कीस बटा चौवालीस। तो हमने क्या देखा कि दोनों स्थितियों में गुणनफल से जो प्राप्त परिमेय संख्या है वो क्या है, समान है। ठीक, अब उसी प्रकार से आप यहाँ पर प्रयास करने के लिए क्वेश्चन दिए गए हैं, तो ये दोनों भी सेम रिजल्ट देंगे आपको। सात दूनी चौदह, ये हो जाएगा माइनस चौदह बटा पाँच चौका बीस, ठीक। और ये भी सात दूनी चौदह माइनस चौदह बटा पाँच चौका बीस, ठीक। सेम उसी तरीके से यह भी है, पाँच तिहाई पंद्रह, तो ये हो जाएगा आपका माइनस पंद्रह बटा छः दूनी बारह, ठीक। ठीक उसी प्रकार से ये भी है, पाँच तिहाई पंद्रह माइनस पंद्रह बटा छः दूनी बारह, तो ये भी माइनस होगा और ये भी यहाँ पे माइनस है तो माइनस बारह। इस प्रकार से आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये एक परिमेय संख्या के रूप में भी प्राप्त होगा और इनका जो है मान भी समान होता है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि दो जो परिमेय संख्याएँ हैं इनका जो है गुणा में गुण और गुणक का स्थान बदलने पर गुणनफल समान रहता है। तो यहाँ पर जो गुण थे और गुणक थे इनका हमने जो है स्थान परिवर्तित किया तो हमने देखा दोनों परिस्थितियों में इनका जो है गुणनफल समान आया। इस प्रकार से हम कह सकते हैं यदि पी बाई क्यू तथा आर बाई एस कोई दो परिमेय संख्या है तो उसको पी बाई क्यू गुणे आर बाई एस कर लीजिए या फिर आर बाई एस गुणे पी बाई क्यू कर लीजिए, इन दोनों का मान जो है समान आएगा। अतः परिमेय संख्याओं में गुणा की संक्रिया जो है क्रम विनिमय जो है नियम का प्रगुण का पालन करती, कम्यूटेटिव लॉ का जो है यहाँ पर पालन होता है। अब यहाँ पर जो है साहचर्य प्रगुण का हम देखेंगे कि साहचर्य प्रगुण का यहाँ पर पालन होता है कि नहीं। तो सबसे पहले यहाँ उदाहरण के रूप में समझाया गया है। तो यहाँ पर निम्नलिखित परिमेय संख्याओं के गुणनफल से परिमेय संख्या प्राप्त कीजिए। अब इसको आप जब गुणा करेंगे तो चाहे दो दो करके आप इसको पहले कर लीजिए या फिर इसको बाद के दो को पहले कर लीजिए। तो हमको यहाँ पर इसको सॉल्व करना है जिस तरीके से दिया है और देखना है कि क्या इसका रिजल्ट समान होता है। तो रिजल्ट आपका बिल्कुल समान होगा। आइए इसको देखते हैं। जब आप इसको गुणा करेंगे, सबसे पहले आप जो दिया है उसको सॉल्व कर लेंगे। तो चार तिहाई बारह और ये हो जाएगा पाँच सात पच्चे पैंतीस, माइनस बारह बटा पैंतीस और दो बटा नौ हो गया, ठीक। यहाँ तक ये हो गया। और इसको जब आप गुणा करेंगे तो माइनस चौबीस बटा माइनस तीन सौ पंद्रह हो जाएगा। अब यहाँ पर भी इसको सॉल्व करेंगे तो छः यहाँ पर जो है तीन दूनी छः और सात नौ तिरसठ। अब इसको भी जब आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए माइनस चौबीस बटा माइनस तीन सौ पंद्रह ही प्राप्त होता है। अब इसको सरल करेंगे तो आठ बटा एक सौ पाँच, आठ बटा एक सौ पाँच आपका दोनों में रिजल्ट समान आता है। अतः दोनों स्थितियों में जो है गुणनफल से प्राप्त परिमेय संख्या क्या है, समान है।
इसी तरीके से यहाँ पर प्रयास करने के लिए दिया गया है, तो आप इसमें जब भी गुणा करेंगे तो सात चौदह सात त्रिक इक्कीस हो जाएगा और इक्कीस में जब आप माइनस इक्कीस में माइनस चार का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा धन चार एक कम चार, चार दूनी आठ, चौरासी अंश आ जाएगा। उसी प्रकार से इसको देखिए सा चार तिहाई बारह, माइनस बारह में हम गुणा करेंगे कितने का, माइनस सात का, तो सात सात के सात, सात दूनी चौदह, चार हासिल लगा एक, सात एक कम सात एक आठ, ये भी अंश आपका चौरासी आएगा। उसी तरीके से हर का भी आप गुणा करके देख लेंगे तो हर भी जो है इसका नौ दूनी अठारह और माइनस अठारह में आप पाँच का गुणा करेंगे माइनस, तो ये हो जाएगा आठ पंजे चालीस, शून्य हासिल लगा चार, पाँच एक कम पाँच चार नौ, तो ये हो जाएगा आपका नब्बे। और इसको भी जब आप सॉल्व करेंगे तो पाँच दूनी दस, दस नौ नब्बे, तो ये भी हो जाएगा आपका नब्बे। ठीक उसी प्रकार से आप इसको भी सॉल्व कर लेंगे, सेम है, रिजल्ट भी आपका सेम ही आएगा। तो तीन दूनी छः और छः एक कम छः, तो ये हो जाएगा छः बटा और ये हो जाएगा चार तिहाई बारह, बारह दूनी चौबीस हो जाएगा, ठीक। और छः चौक चौबीस, एक बटा चार इसका रिजल्ट आएगा। और इसको भी जब आप सॉल्व करेंगे तीन एक कम तीन और चार दूनी आठ, तो तीन एक कम तीन और इसमें गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा तीन दूनी छः और इसमें आप गुणा करेंगे चार दूनी आठ, माइनस गुणे माइनस होगा आठ त्रिक चौबीस, तो ये जो धन हो जाएगा। तो ये भी आया आपका छः एक कम छः, छः चौक चौबीस, एक बटा चार जो है आपका यहाँ पर भी इसका भी रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा, ठीक। तो चलिए इसके बाद हम लोग जो है नेक्स्ट देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो आप रिजल्ट निकल के आया, हम देखते हैं कि यदि P by Q, R by S और T by you तीन परिमेय संख्याएँ हैं तो इसमें जो है चाहे दो संख्याओं को पहले आप गुणा कर दीजिए और तीसरी संख्या के बाद में गुणा करिए, चाहे पहले दूसरी और तीसरी संख्या का आपस में गुणा कर दीजिए, पहली संख्या का बाद में गुणा कर दीजिए, तो भी इसका रिजल्ट आपका समान आता है। अतः परिमेय संख्या में गुणा की संक्रिया साहचर्य एसोसिएट लॉ जो होता है, जो प्रगुण होता है, उसका पालन करती है। तो परिमेय संख्याओं के गुणा के इस प्रगुण के फलस्वरूप हम तीन या अधिक परिमेय संख्याओं को भी बिना किसी कोष्ठक के प्रयोग के किए गुणा कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है इतनी संख्याएँ दी हैं, आप जो है इसको नॉर्मली गुणा करते चले जाइए, आप इसका रिजल्ट पा सकते हैं। ठीक, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर कोष्टक में था, सभी चीज़ें कोष्टक से हटा दी गई, माइनस गुणे माइनस करके प्लस कर दिया गया। ठीक, और इसको इसमें गुणा करके, तो जैसे ही आप गुणा करना चाहें आप उसको गुणा कर सकते हैं। ठीक ना, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो जो दिया गया है एक एक कर दीजिए, दस तिहाई तीस, तो ये हो गया तीस गुणे छः एकम छः, छः दूनी बारह। ठीक, और उसके बाद नीचे वाला गुणा कर दीजिए, पाँच नौ पैंतालीस माइनस पैंतालीस गुणे चार एकम चार। अब इसको जब आप गुणा करेंगे तो इसको आप पहले सरल कर लीजिए, पाँच पहले जो है चार से जो है चार पच्चीस बीस, चार से चौबीस, चार सत्ताईस, चार आठ बत्तीस, चार तिहाई बारह, पहले दो से काट दीजिए इसको, तो ये हो जाएगा दो से दो छक्के बारह और दो तिहाई छः, और ये फिर उसके बाद जो है तीन से ये कटेगा तो ये हो जाएगा तीन एक कम तीन पच्चे पंद्रह, ठीक। तो ये आपका माइनस होता जाएगा नीचे वाला, तो ये हो जाएगा तीन दूनी छः और तीन एक कम तीन, ठीक। अब इसके बाद पंद्रह दूनी तीस और यहाँ पर माइनस एक बचेगा और एक कम, और यहाँ पर माइनस एक बचेगा एक, तो ये आपका आ जाएगा इक्कीस बटा माइनस गुणे माइनस एक, और ये इसका आंसर आ जाएगा इक्कीस। तो इस तरीके से आप दो दो चाहे जो गुणा करके आप अपना गुण गुणा का जो ये प्रगुण है इसको आप ध्यान दीजिएगा। आप जब भी गुणा कर रहे हैं तो माइनस गुणे माइनस करेंगे तो ये प्लस होगा, प्लस गुणे प्लस करेंगे तो ये भी अब प्लस होगा, मतलब समान चिन्ह से जब आप गुणा करेंगे तो ये धन आएगा, देखिए, और जब भी विपरीत चिन्ह से गुणा करेंगे तो ये ऋण आएगा, ठीक। माइनस गुणे प्लस करेंगे ऋण, और प्लस गुणे माइनस करेंगे तो भी ये ऋण। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को आसानी से कोई भी हो सॉल्व कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर जो है हम लोग देख लेते हैं 1.2.4 पॉइंट है परिमेय संख्याओं के योग पर गुणा का वितरण प्रगुण। मतलब कि अगर गुणा और योग दोनों प्रक्रियाएं हैं तो उसको अगर वितरण प्रगुण के हिसाब से हम देखते हैं तो क्या इसका रिजल्ट समान आता है? तो जी बिल्कुल समान आएगा। चलिए इसको जो है अच्छे से करके हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर जैसे चार गुणे पाँच धन छः है, ठीक है, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं आप चार गुणे पाँच और धन लगा के बीच में फिर चार गुणे छः कर सकते हैं। मतलब चार का पहले पाँच में गुणा कर दीजिए, फिर जोड़ लगा दीजिए, फिर चार का छः से गुणा कर दीजिए और उसका रिजल्ट निकालिए और इन दोनों को जोड़कर इसका गुणा करिए और उसके बाद उसका रिजल्ट देखिए। यहाँ पर आप देखेंगे तो जो इसका रिजल्ट आएगा वो जो है सेम आएगा। तो यहाँ पर देखिए गुणा करके देखा गया है, तो ये कुछ टॉपिक्स हैं, इनको जो है आप पूर्णांक की तरह आप गुणा करके जब आप देखेंगे तो इसका रिजल्ट जो है सत्य है, ये सब जो है बराबर आएंगे। चलिए छः चार दस चौक चौवालीस, तो ये पहले का रिजल्ट आया छः चार छः पाँच ग्यारह और ग्यारह चौके चौवालीस, ठीक। तो ये आपका रिजल्ट आएगा चौवालीस। अब इसमें जो है पाँच चौका बीस धन छः चौक चौबीस और ये आपका हो जाएगा चौवालीस। ठीक उसी प्रकार से यहाँ भी छः छः बारह एक तेरह, तेरह पच्चीस पैंसठ माइनस पैंसठ। अब यहाँ पर छः पंजे तीस, माइनस तीस धन सात पच्चीस पैंतीस माइनस पैंतीस। तो ये माइनस माइनस आपस में जुड़ जाएँगे तो तीन तीन छः ये हो जाएगा पैंतीस। सेम उसी प्रकार से इसको भी आप करेंगे तो इसका भी रिजल्ट आपका सेम ही आएगा। चलिए ये तो था पूर्णांक के ऊपर, अब जो है परिमेय संख्या के ऊपर हम देखते हैं। निम्नलिखित को जो है सरल करना है तो यहाँ पर सेम चीज़ है, जैसे आपने पूर्णांक पे देखा वही परिमेय संख्या पर है। माइनस चार बटा तीन में गुणा है एक बटा दो धन माइनस सात बटा पाँच। अब इसको जो है पहले एक बटा दो में गुणा करेंगे, धन लगा देंगे, फिर माइनस सात बटा पाँच में गुणा। अब आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये जोड़ है तो पहले इसका जो है हर बराबर किया गया है और उसके बाद जो है ऊपर अंश को जोड़ के मुख्य रिजल्ट आया है माइनस नौ बटा दस और उसके बाद यहाँ पर जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो नौ चौक छत्तीस बटा दस तिहाई तीस, इस प्रकार से इसका रिजल्ट आ जाएगा। और ठीक उसी तरीके से इसको भी जब आप सॉल्व करेंगे तो ये गुणा है तो गुणा तो आप डायरेक्ट करेंगे तो ये आपका जो है माइनस चार बटा छः धन और ये आ जाएगा सत चौक अट्ठाईस बटा पंद्रह। अब इसका जो है लसा आप निकालेंगे तो तीस आ जाएगा। अब इसमें जो है आप इसको जोड़ के देखेंगे तो इसका भी रिजल्ट आएगा आपका छत्तीस बटा तीस, तो सेम जो है आपका आंसर मिलेगा। तो हम देखते हैं कि दोनों परिस्थितियों में प्राप्त परिमेय संख्याएँ जो है आपकी क्या हैं, समान है। तो अब यहाँ पर जो है प्रयास करने के लिए दिया गया है, तो ये क्वेश्चंस हैं जैसे अभी आपको सॉल्व करके बताया गया है सेम। तो ये पहले इसको जोड़ करके फिर इसमें आप गुणा कर देंगे और यहाँ पर इसमें पहले गुणा कर दीजिएगा, उसके बाद जो है इसको जोड़ दीजिए, क्योंकि ये कोष्टक में है तो सबसे पहले बड़ा कोष्टक में यहाँ पर जो है कोष्टक की चीज़ें तोड़ दीजिए और उसके बाद यहाँ पर जो है गुणा पहले कर दीजिए, ठीक, क्योंकि यहाँ पर गुणा है। इस प्रकार हम देखते हैं कि एक परिमेय संख्या का दो परिमेय संख्याओं के योगफल में गुणा करने से प्राप्त गुणनफल इस परिमेय संख्या का दोनों परिमेय संख्याओं में अलग-अलग गुणा करने से प्राप्त गुणनफलों के योगफल के समान होता है। जैसा कि आपको बताया गया, जोड़ के गुणा किया गया, फिर उसके बाद उनका जो है आपस में गुणा करके फिर जोड़ा गया, तो सभी में आपका समान आया। अर्थात अगर तीन परिमेय संख्याएं हैं P by Q, R by S, T by U, तो तीनों परिमेय संख्याएं हों तो अगर P by Q गुणे R by S plus T by U है तो ये बराबर होगा P by Q गुणे आर बाई एस धन P by Q गुणे टी बाई, ये जो है यहाँ पर इसका है सिस्टम। इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर लेंगे तो आपका सेम जो है दोनों तरफ समान आएगा। अतः परिमेय संख्याओं के योगफल का जो गुणन का वितरण नियम है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ जो है प्रगुण, वो जो है इस पर फॉलो होता है। ठीक, और उसके बाद जो है आपका ये अभ्यास वन ई है, तो इसको जो है हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो अपने चैनल पर जो है बहुत सी प्लेलिस्ट है जिसमें मैथ्स के अच्छे अच्छे जो है वीडियो हैं और इंग्लिश की भी अच्छी क्लासेस के वीडियो हैं जो आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो प्लीज़ जो है चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अभ्यास वन ई के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.